अज़े विडियो में हम ओवरक्लॉक करने वाले हैं RTX 2060 को यह ओवरक्लॉकिंग गाइड हर RTX काड या हर GTX काड पर अप्ली के बल है यानि कि अगर आपके पास 16 सीरीज का कोई काड है या आपके पास कोई 20 सीरीज का काड है इवन अगर आपके पास सीरीज का भी काड है तो भी यह ओरक्लॉकिंग गाइड उस पर काम करेगी तो अगर आप ओरक्लॉक करना चाहते हैं अपने ग्राफिक्स काड को और ओरक्लॉक का नाम सुनके डरो मत देखो यहाँ पर मैं जो आपको method बताने वाला हूँ उससे आपकी warranty void नहीं होगी तो अगर आप यह सोच रहे थे कि यार भाई अगर मैं overclock करूँगा मेरी warranty चली जाएगी तो tension लेनी की ज़रूरत नहीं है यह जो मैं आज method बताने वाला हूँ यह Nvidia का खुद का recommended method है और इससे आपकी warranty नहीं जाने वाली और आपको card से extra performance देखने को मिलेगी तो यह इससे बढ़िया चीज और क्या हो सकती कि मतलब तुम और clock भी कर रहे हो और तुमें extra performance भी मिल रही है और तुमारी warranty भी ना जाए क्या आपका mouse bottleneck करता है आपकी gaming performance को तो आज ही खरीदो Corsair M65 Pro RGB क्योंकि यह बना है aircraft grade aluminum से इसमें आपको देखने को मिलते हैं dedicated sniper button for perfect headshot साथ ही साथ मिलते हैं long lasting ombron switches Pixar 336X gaming grade sensor और यह आता है surface calibration support के साथ and customizable RGB as well तो यहाँ पर और clock करने के लिए पहली बात तुम पर अफकोर्स graphic card होना चाहिए तो मेरे पास यहाँ पर पढ़ा हुआ है मेरे पास जो पढ़ा हुआ है RTX 2060 Founder Edition ठीक है परे तो huge thanks to NVIDIA जोनोंने 2060 मुझे Founder Edition भेजा ठीक है तो आपके पास कोई भी card चलेगा मैं 2060 Founder Edition यूज़ कर रहा हूँ and EVJ Precision दिखने का अलग है तो मुझे EVJ Precision दिखने में थोड़ा अच्छा लगा तो मैं इसलिए इसको यूज़ कर रहा हूँ उपर से इसमें समझाने में असानी होगी MSI Afterburner का इंटरफेस अलग है तो चीज सेम ही है दोनों में तो थोड़ा दिखने का अलग है बाकि वो तुम समझदार हो तुम्हें पता है नाम पढ़के पता चली जागा तुम्हें options ठीक है मेरे सारे subscribers समझदार लोग है वहना हम देखके पता लगा लिए है कौनस option का है क्योंकि ये guide NVIDIA के लिए है तो मैं EVJ Precision यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये NVIDIA का एक तरीके से तुम चाहो तो मैंसे कहा सकते हूँ कि इसको NVIDIA एंड EVJ ने मिलकर बनाया है तो software free to download है जाके site पे Google पे search करना EVJ Precision X1 तो में download links मिल गाएंगे EVJ के site से download कर लो कुछ इस तरीके का इसका interface है तो देखो दिखने में वड़ा cool लगता है तो यहाँ पे जैसे कि आप देख भी सकते होगे मेरे पास G4 RTX 2060 या है पे लिखावा आ रहा है software में ये जो आपको 435 MHz ये 7th 19 MV 435 MHz मेरी GPU की clock speeds है भी अभी ये 435 MHz पे इसलिए चल लए है क्योंकि देखो मैं कुछ करने रहा हूँ कुछ निकर रहा हूँ मैं देखो मेरी screen recording चल लगी है और बस बाकी मैं कुछ निकर रहा हूँ बीच में 1300 MHz भी गया तो अभी GPU आइडल पे है और ये आपके power और GPU के temperatures वगएर है ठीक और यहां से आप अपनी नीचे पे fans वगएरा control कर सकते हो तो हमको manual overclock नहीं कर रहा है हम यहाँ पे use करने वाले है manual भी कर सकते हो आप लेकिन मैं यहाँ पे आपको recommend करूँगा कि अगर आप warranty void नहीं करना चाहते हो वैसे तो warranty void आप manual overclock से भी नहीं करोगे यह NVIDIA खुद का statement है मेरा statement नहीं है ठीक है तो यहाँ पे आप यह कर सकते हो कि आप इसमें जो छोटा सा arrow दिख रहा है यहाँ से right side में जाईए तो यह आपको एक VF curve tuner दिख रहा है जो कि है voltage frequency curve तो NVIDIA ने क्या किया NVIDIA ने एक program develop किया है इसे कहते है automatic overclocking या फिर OC scanner अब यह क्या करता है यह आपके रहा NVIDIA ने एक algorithm बनाई है जो कि आपके GPU को test करती है एक load एक certain load डालके जो कि एक mathematical problem है या एक mathematical algorithm है मैं कहूंगा जिसके through अपने GPU को load देते हैं कि कितना load GPU को देना चाहिए और खुद ही GPU अपने आपको overclock करता है फिर अपने आपको उस load से जो है वो pass करता है जैसे आप तो जब overclock करते हो तो आप क्या करते हो कि आप कोई benchmark test करते हो कि overclock stable है या नहीं तो NVIDIA ने खुद की algorithm बनाई है वो test करने के लिए तो NVIDIA का software क्या करता है कि खुद को boost करता है फिर खुद को ही test करता है तो एक तरीके से आपको कुछ करने के ज़रूत नहीं है तो यहाँ पर आपको करना क्या है जैसे आपको यह point यह खुल जाएगा EVJ precision software खुल जाएगा आप यहाँ पर simple scan button दबादो अब उसके बाद ही होगा क्या यह 15-20 minute का time लेगा हो सकता है इस बीच में आपके screen बंद हो एक दो बार खुले screen उसमें tension लेने की ज़रूत नहीं इसको 15-20 minute दो और यह जो है यह खुद को overclock कर लेगा उसको overclock करने के बाद आपको एक वो range देदेगा कि आपको कितना clock speed जानी core clock पर आपको कितना megahertz बढ़ाना है NVIDIA यह खुद आपको बता देगा तो यहाँ पर जो यह score वाला जो आपको option दिख रहा है यहाँ पर आपको 15-20 minute बाद वो यहाँ पर लिखावा दिखा देगा और यहाँ पर GPU test results में क्या वा pass हुआ या fail हुआ वो भी आपको लिखावा दिखा देगा तो यहाँ पर देखो यह भी test कर रहा है यह test करता है different चीजों के उपर कि temperature कितना है power limit कितनी है उस basis पर यह program वो खुद को test करता है आप साथ साथ में देख सकते हो temperature दीर दीर बढ़ भी रहा है और 15-30 में कर सभी है भी थोड़ी दीर में बढ़ेगा तो यह देखो 15-13, 15-15 देखो यह उपर नीचे हो रहा है मतलब NVIDIA का जो GPU है वो जुनके algorithm हो खुद को test कर रही है अब जो हो आपको एक बाद में वो एक यहाँ पर पुरा graph बना के दिखा देगा तो वो आपके उपर है कि आप कैसे overclock करना चाते हो अगर आप इस method से करना चाते हो तो आप इस method से कर सकते हो वरना भी हम manual भी करेंगे उसको टेंशन मतलो इसको होने देते हैं 15-20 मिनट बाद आते हैं और देखते हैं कि NVIDIA का यह जो automatic OC है यह कैसा गाम करता है इसको pause कैसे करते है recording pause कैसे करते है NVIDIA में अब आप लोग देख सकते हो कि हमारा यह जो overclocking वगएर थी अगर आप वीडियो को थोड़ा पीछे करो तो आपको यह जो curve दिख रहा है जो हरे रंग का जो आपको यह line दिख रही है यह अगर आप पीछे करो तो पहले थोड़े different थी और अब यह different है क्योंकि NVIDIA का जैसे मैंने खाँ यह voltage frequency curve है कि एक certain voltage पे तुम कितनी frequency achieve कर रहे हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो voltage है यहाँ पे यह है तो जो भी है वो NVIDIA के अपनी algorithm है वो अपने हिसाब से उसको test कर रहा था उसने test खतम कर दिया और उसने हमको यहाँ पे दिया plus 121 का score तो अगर मैं core पे plus 121 मैं चाहूं तो इसको directly मतलब यह जो curve है इसको छोड़ के मैं manual overclock भी कर सकते हो और आप भी उसको कर सकते हो ठीक है लेकिन अगर मैं यहाँ पे use करूँ इन्होंने plus 121 देखो आप देख सकते हो और test जो हो pass है तो मैं इसे 121 कर तूँ नहीं है तो बहुत साथ हो गया 121 कर दूँ और फिर उसके बाद इसको करूँ apply and फिर मैं क्लिक करूँ test पे तो आप देख सकते हो कि मैं इस वक्त फिलाल चल रहा हूँ 20-25 megahertz पे ठीक है आप चाहूं तो यहाँ पे खुद की clock speeds डाल सकते हो मैंवली खुद overclock कर सकते हो खुद से चीजों को वो सब डाल सकते हो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है आप मैंवल overclock कर सकते हो जब आप मैंवल overclock कर रहे हो तो मैं आपको recommend करूँगा आप 15-15 megahertz के steps में जाए क्योंकि करता हो cancel ठीक है तो फिलहाल के लिए उस वक्त पर आपने देखा होगा हम 2000 something something megahertz पर जा रहे थे तो अभी हम है रुको में कोई test load निकालता हूँ GPU-Z देखो अभी हम 2040 megahertz तक जा रहे हैं तो मैं एक नट कहां गया फिलहाल ताकि हमारा GPU आइडल पर ना रहे तो मैंने यह test निकाल दिया तो मतलब यह कुछ ना कुछ रेंडरिंग चल रही है यहां पर तो हमारा GPU आइडल पर नहीं जाएगा वो 200-300 megahertz पगरा है ठीक है तो वो use करने के लिए हां record तो हो रहा है ठीक है तो वो use करने के लिए कि मतलब हमारा कुछ rendering background में चल रही है ताकि हमारा GPU बूस्ट क्लॉक पे रहे 300-400 megahertz पाइडल पर न आ जाए तो आप देख सकते हैं हम 20-25 megahertz पे फिलाल है लिमिट है इसको full कर दें GPU की जो temperature limit है इसको भी उपर कर दें एंड यह सब चीज़ ट्राय करें एंड एक और चीज़ में हमने सिर्फ core overclock किया है यानि कि जब आप यह automatic overclock apply करोगे तो सिर्फ आपके core overclock होगा आपकी memory overclock नहीं होगी तो memory को अगर आपको overclock करना है तो आप memory को खुद से overclock आपको करना पड़ेगा मतलब manually तो वो चीज़ जिसकी मुझे एक disadvantage लगी कि memory को आपको खुद से overclock करना पड़ेगा तो देखो अभी हमने memory में मैंने plus 400 का offset डाल दिया तो अपने हमारी memory भी थोड़ी overclock है तो temperatures भी आप देख सकते हैं 70 77 ऐसे जा रहे हैं तो यह of course founder edition card थोड़ा बहुत होट तो run करेगा यह करेगा तो यह सब चीज़े हैं यह आप automatic पर जा सकते हो जैसे देखो मैं इस render test को रोकता हूँ हमारा card जो हो थोड़ी दिर में भी idle पर आजागा देखो काम होने लगए clock speeds तो हमारा card जो हो idle पर आजाएगा भी थोड़ी दिर में क्योंकि हम कुछ काम अगरा करनी रहे हैं अब आप जो हो कुछ rendering चलनी रही है तो य आप चाहो तो इस तरीके से automatically overclock कर सकते हो या manually आप यहाँ पर कुछ भी डाल के overclock कर सकते हो जैसे for example start करो 50 MHz से तो 50 MHz मैं डाला तो देखो यह नीचे आगया line ठीक है फिर इसको apply करूँगा फिर इसको test करूँगा फिर 50 में जैसे मैंने starting 15 से करना 15-30 फिर 45 इस type से ठीक है time spy, time spy extreme या heaven benchmark या heaven benchmark यूज़ कर सकते हो या इस type को भी benchmark यूज़ कर सकते हो या इस type को भी benchmark यूज़ कर सकते हो तो gt2 पर धिहान देना है क्योंकि gt2 जाधा graphic intensive है as compared to gt1 तो और memory intensive भी है gt2 तो वो चीज़ धिहान रखना वहाँ पर यह जब जब आपका हो जाए तो आप इ 40 degree पर temperature हो तो fan जो है वो कितने percent पर चलें लाइक इसमें जो setup हो है कि अगर 30 degree temperature है तो fan 40 पर चलेंगे अगर 50 degree temperature है तो fan 50 पर चलेंगे and अगर 90 degree temperature पहुंच गे तो fan 100 पर चलेंगे तो इसको आप अपने हिसाब से भी customize कर सकते हो ठीक है and बहुत सारी चीज़ है इसके अंदर like यह है जो temperature tuner इसको भी आप जो है यह आपका थोड़ा और अलग होगा दिखने में यह थोड़ा बहुत GPU boost 4.0 से भी relate करता है कि इसको चलो मैं किसी और चीज में वीडियो में बता दूंगा but basically इतना ही था कि GPU boost 4.0 में नया यह है कि पहले जो GPU boost 3.0 हो था उसमें जैसे ही आपका जो base clock पर आजाता था आपका graphic card आप इसमें ऐसा नहीं होगा boost clock पर आएगा boost clock पर आगर वो temperature limited नहीं रहता है तो वो boost clock पर ही रहेगा base clock पर नहीं आएगा तो बहुत सारी कुछ चीजे हैं जो Nvidia ने tune करी है और हां तो यही चीज आप जो है वो Pascal cards के साथ भी कर सकते हो जो आपके 16 series के cards हैं उनके साथ भी कर सकते हो आपके 16 series भी tuning series है 16 series के साथ कर सकते हो 20 series के साथ कर सकते हो and 10 series के graphics card के साथ भी आप यह सब कर सकते हो यह 10 series के साथ भी applicable है MSI में अगर आप MSI after burner use करते हो तो उसमें settings कुछ अलग है मतलब options कहीं और पर जाके हैं यह जो है इसके options ज्यादा मुझे सही लगे, मतलब इसमें आपको पता चलेगा आप क्या कर रहे हैं, अगर मैं इस पे clock speeds पे टच करता हूँ, तो देखो यह purple हो गया बीच में, देखो core जो है, तो मतलब मैं core को overclock कर रहा हूँ, अगर मैं voltage पे click करता हूँ, तो voltage जो है अगर मैं slider को बढ़ाता ठीक है, power target, जो कि NVIDIA के 20 series के card फोड़ो बहुत power restricted है, power restricted का मतलब यह है कि power limit हिट कर देते हैं, कभी-कभी अगर तुम जादा overclock करोगे तो, जो कि यह card भी करता है, तो अगर तुम्हें यह power limit बढ़ानी है, तो तुम power limit बढ़ाओगे तो तुम VRM की, देखो तुमारी जो VRM section है, वो जो है purple हो चुका है, ठीक है, और अगर तुम memory पे overclock करोगे, तो देखो memory जो है, वो side side में purple होगे, तो तुम्हें पता चल लाए कि तुम क्या चीज़ें छेड रहे हो card में, ठीक है, तो यह चीज interface में जिसका काफी अच्छा लगा, कि मतलब अगर कोई एकदम absolute noob ह तो वो भी अगर एक बार देखेगा, तो उसके सामने जब यह color wallers change होंगे, तो वो भी समझेगा कि हाँ, किस से कौन से चीज़ पर affect पढ़ रहा है, प्लस क्यूंकि इसमें Nvidia कोई, मैंने जैसे तुम्हें बोला कि यह voltage slider है, कुछ काम धाम का है, ठीक है, कुछ करता नहीं है, तो यह Nvidia का ही statement है, कि तुम जो है, इन sliders को पूरा max भी कर दोगे न, तो तुम्हारा जात साथा card crash होगा, restart करोगे, अपने आप restart होगा, ठीक हो जाएगा, नहीं तो तुम खुद restart करोगे, system को ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात इसमें है नहीं, तो इससे तुम्हा आप भी नहीं होगा, damage नहीं होगा, warranty नहीं जाएगी, हाँ crash होगा, restart होगा, फिट से default करा जाएगा, और तुम्हेरे आकला जाएगी, तो यह सब चीजे है, Nvidia का यह खुद का statement है, तो तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें warranty मिलेगी, ऐसा कुछ तुम्हें नह शेयर करना, ना भूलें, धन्यवाद, bye-bye, take care guys.